हाय एवरीवन, फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने वाला हूँ, दोस्तों अगर आप एक पीएफ मेंबर हैं तो दोस्तों वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल, काफी नॉलेजेबल होगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप किसी कंपनी में काम करते थे, उस कंपनी को आपने छोड़ दिया है और आपका पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिस्ट मेंशन हो चुका है, उसके बाद जो भी आपके पीएफ अकाउंट में आपका पीएफ का पैसा है, पेंशन का पैसा और इंटरेस्ट का पैसा है, उसे आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट करना चाहते हैं, फुल एंड फाइनल विड्रॉवल लेना चाहते हैं अपने बैंक अकाउंट में, तो दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ किस प्रकार से आप अपना पीएफ का पैसा, पेंशन का पैसा और इंटरेस्ट का पैसा फुल एंड फाइनल विड्रॉवल के लिए आप क्लेम फॉर्म किस प्रकार से सबमिट करेंगे, इसका क्या प्रोसेस होता है, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, फटाफट जान लेते हैं और सीख लेते हैं। तो सबसे पहले तो आप अपने फोन, लैपटॉप, कंप्यूटर में कोई भी ब्राउजर होगा, ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद सर्च बार में आपको टाइप करना है ईपीएफओ, जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैसे तो यहाँ पे ईपीएफओ टाइप करके सर्च कीजिएगा, सर्च कर देने के बाद नीचे पहला ही वेबसाइट आपके पास नजर आ जाता है W W dot E P F India dot G O V dot in. तो दोस्तों आपको पहला ही वेबसाइट पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद तो आपके पास एक नया इंटरफेस आ जाता है, जिससे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड में काफी सारा सेक्शन बना हुआ नजर आता होगा, लेकिन दोस्तों इन्हीं सेक्शन में से आपके पास एक सेक्शन बना हुआ नजर आता होगा, जैसे कि यहाँ पे मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ। यहाँ पर नजर आता होगा online claim member account transfer. तो दोस्तों आपको online claim member account transfer पर क्लिक कर देना है। उसके बाद तो आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। तो इस पेज का मैं डायरेक्ट लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा। जैसे सो लिंक पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको इस पेज तक डायरेक्ट डायरेक्ट कर देगा, काफी इजी हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको पीएफ का या तो फिर पेंशन का फुल एंड फाइनल सेटलमेंट करना है। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन होना होगा। तो पीएफ अकाउंट में लॉगिन होने के लिए दोस्तों यहाँ पे कुछ डिटेल आपको फिलअप करना होता है, जैसे कि जो भी आपके पास ट्वेल्व डिजिट का यूएन नंबर है, यहाँ पर आपको पहला कॉलम में फिलअप कर देना है। उसके बाद जो भी आपका पासवर्ड होगा दूसरा कॉलम में फिलअप कर देना है। उसके बाद स्क्रीन पर जो कैप्चा कोड नजर आता होगा सेम कैप्चा कोड यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद नीचे देखिए नजर आता है साइन इन, तो दोस्तों आपको साइन पर क्लिक कर देना है। साइन पर क्लिक कर देने बाद फाइनली आप अपना पीएफ अकाउंट में लॉगिन हो जाते हैं, जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपके पास एक पॉपअप विंडो में एक अलर्ट आ जाता है, जैसे कि यहाँ पर नजर आता होगा। जनरली दोस्तों इस अलर्ट को आप यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। अदरवाइज नीचे देखिए दो ऑप्शन नजर आता होगा, एक प्रोसीड एक लेटर का। तो दोस्तों आपको लेटर पर क्लिक कर देना है। लेटर पर क्लिक कर देने के बाद जो भी आपका प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन होता है, जैसे कि आपका यूएन नंबर, आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर यहाँ पर नजर आ जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको पीएफ या तो फिर पेंशन का फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए आपको ऑनलाइन क्लेम फॉर्म सबमिट करना है। उसके लिए दोस्तों सबसे ऊपर में देखिए यहाँ पे पांच मेनू नजर आता होगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे लास्ट मेनू जो पांचवा नंबर में आपके पास नजर आता है ऑनलाइन सर्विस, तो दोस्तों आपको ऑनलाइन सर्विस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इसमें देख सकते हैं काफी सारा ऑप्शन यहाँ पे खुलकर आ जाता है। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पे क्लेम फॉर्म सबमिट करने के लिए दोस्तों सबसे पहले ही ऑप्शन देखिए नजर आता होगा क्लेम फॉर्म 31, 19, 10 सी और 10 डी। तो जितने भी क्लेम फॉर्म सबमिट किए जाते हैं वो पहला ही ऑप्शन के अनुसार यहाँ पे भरना होता है। तो सिंपल से आपको पहला ही ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद तो आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों जब भी अपना पीएफ अकाउंट में पीएफ का पूरा पैसा और जो इंटरेस्ट होता है, जो पेंशन का पूरा पैसा निकासी करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपके पीएफ अकाउंट में केवाईसी अपडेट होना चाहिए। केवाईसी तो जनरली में आपका पीएफ अकाउंट में आधार केवाईसी अपडेट होना चाहिए, बैंक केवाईसी अपडेट होना चाहिए और पेन केवाईसी अपडेट होना चाहिए, ठीक है। पेन केवाईसी, बैंक केवाईसी काफी ज्यादा मैंडेटरी होता है, ठीक है। आधार केवाईसी आपका ऑलरेडी ही लिंक होता है, ठीक है। तो जैसे सो यहाँ पे मेरे केस में देख सकते हैं तीनों केवाईसी अपडेट है, आधार केवाईसी भी अपडेट है, पेन केवाईसी भी अपडेट है और यहाँ पे देख सकते हैं बैंक भी यहाँ पे अपडेट ही है, ठीक है। अगर आपका पेन केवाईसी नहीं रहता है आपके पीएफ अकाउंट और आप अपना पीएफ का पूरा पैसा निकालने के लिए जाते हैं, जो आपका अमाउंट होता है वो पचास हजार से ज्यादा होता है, तब दोस्तों यहाँ पे टीडीएस वगैरह कट जाता है, ठीक है। अगर आप टीडीएस नहीं कटाना चाहते तो सबसे पहले आप अपना पीएफ अकाउंट पेन केवाईसी कर लीजिएगा, अगर आपका अमाउंट पचास हजार से ज्यादा होगा तो, ठीक है। अगर नहीं है तभी दोस्तों यहाँ पे पेन केवाईसी मैंडेटरी आप कर लीजिएगा, काफी बेस्ट रहेगा, ठीक है। उसके बाद जो भी आपके पीएफ अकाउंट में बैंक अकाउंट लिंक है उसका दोस्तों जो अकाउंट नंबर होता है यहाँ पे देखिए नजर आता होगा बैंक अकाउंट नंबर, तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर फिलअप कर देना है। उसके बाद जो भी आपने बैंक अकाउंट नंबर फिलअप किया उसे दोस्तों आपको एक बार वेरीफाई करना होगा। तो वेरीफाई करने के लिए दोस्तों नीचे देखिए यहाँ पर नजर आता है वेरीफाई, ठीक है। तो सिंपल से आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों वेरीफाई पर क्लिक करते हैं उसके बाद जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर होता है फाइनली वेरीफाई हो जाता है। वेरीफाई हो जाने के बाद आपके पास एक पॉपअप विंडो में अलर्ट आ जाता है। चलिए दोस्तों यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन को आपको एग्री करना होगा, एक्सेप्ट करना होगा। उसके लिए दोस्तों नीचे देखिए यहाँ पर तो एस, तो दोस्तों आपको एस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों एस पर क्लिक करते हैं उसके बाद जो आपका बैंक अकाउंट था वो वेरीफाई हो चुका है। वेरीफाई हो जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक ग्रीन टिक यहाँ पे नजर आता हुआ, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। जब नीचे आएगा तो यहाँ पे देखिए नजर आता होगा प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, तो दोस्तों आपको प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके पास एक नया इंटरफेस आ चुका है जिसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब दोस्तों जो भी आपका पर्सनल डिटेल होता है वो यहाँ पर नजर आ जाता है। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता चुका था, अगर आपके पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिस्ट मेंशन होगा तभी दोस्तों आप यहाँ पे पूरा का पूरा पैसा निकाल सकते हैं, चाहे आपका पीएफ का हो, इंटरेस्ट का हो या तो फिर पेंशन का हो, ठीक है। जैसे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिस्ट यहाँ पे मेंशन है, देख सकते हैं डेट यहाँ पर नजर आता होगा और यहाँ पे रीजन भी नजर आता होगा। सेम एज आपके पीएफ भी अकाउंट में इसी प्रकार से होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नीचे देखिए यहाँ पर नजर आता है I want to apply for, ठीक है। यहाँ पर आपको कौन सा क्लेम फॉर्म भरना है उसके लिए यहाँ पे सिलेक्ट पर क्लिक कीजिए। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे क्लेम फॉर्म यहाँ पे आपके पास नजर आ जाता है। चलिए मैं आपको एक एक करके बारीकी से बता देता हूँ, ठीक है। पहला जो यहाँ पे फॉर्म नजर आता है only PF withdrawal form, form 19। तो फॉर्म 19 के माध्यम से दोस्तों आपका पीएफ अकाउंट जितना भी पीएफ का पैसा होगा और जो भी आपका इंटरेस्ट का पैसा होगा दोनों दोस्तों एक ही साथ only PF withdrawal form 19 fill up करके आप अपना टोटल पीएफ और इंटरेस्ट का पैसा विड्रॉल ले सकते हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पे नजर आता है only pension withdrawal form ten C, ठीक है। तो जो भी आपके पीएफ अकाउंट में पेंशन का पैसा है उसे दोस्तों पूरा का पूरा निकासी करने के लिए फॉर्म यहाँ पे टेन सी आपको अप्लाई करना होता है, ठीक है। दोनों आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए तीसरा नजर आता होगा स्कीम सर्टिफिकेट। अगर आपको स्कीम सर्टिफिकेट चाहिए तब दोस्तों यहाँ पे आपको फॉर्म टेन सी आपको अप्लाई करना होता है, ठीक है। इस पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उसे आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको पीएफ अकाउंट से एडवांस के तौर पे कुछ पैसा निकासी करना है तब दोस्तों यहाँ पे पीएफ एडवांस फॉर्म 31 आपको फिलअप करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर में दो ही फॉर्म से आपको मतलब रखना है अभी फिलहाल फुल एंड फाइनल सेटलमेंट करने के लिए। पहला फॉर्म फॉर्म 19 और दूसरा टेन सी, ठीक है। अब दोनों फॉर्म में यहाँ पे एक और एक बात ध्यान दीजिएगा, मैं आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको पीएफ और जो आपका इंटरेस्ट का पैसा है उसे ही दोस्तों सबसे पहले विड्रॉल करना होगा, ठीक है। उसके बाद जब आपका फॉर्म 19 अप्लाई हो जाएगा, उसके बाद तो तुरंत एक सेकंड, एक मिनट, दो मिनट या तो नेक्स्ट डे में भी आप यहाँ पे फॉर्म टेन से आपको अप्लाई करना है। बस आपको यही ध्यान देना है कि सबसे पहले आपको 19 अप्लाई करना है, उसके बाद टेन सी, तो दोनों का प्रोसेस सेम ही होता है। तो चलिए मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे पीएफ और इंटरेस्ट का पैसा विड्रॉल करने के लिए यहाँ पे ओनली PF withdrawal फॉर्म 19 को यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद तो आपको नीचे को आ जाना है। जब नीचे आएगा देख सकते हैं यहाँ पे काफी सारा डिटेल आपको फिलअप करना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे डिटेल आता है अपलोड फॉर्म 50 जी, देख सकते हैं यहाँ पे अपलोड फॉर्म 50 जी, ठीक है। अब अपलोड फॉर्म 50 जी क्या होता है, किन लोगों को फिलअप करना होता है, क्या आपको जरूरत है या नहीं फिलअप करना, वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे सो अगर आपका जो पीएफ का जो इंटरेस्ट का पैसा है वो अगर पचास हजार से ज्यादा है, ठीक है, साठ हजार है, सत्तर हजार है, बावन हजार है, इक्यावन हजार है, मतलब पचास हजार से ज्यादा है और आपका जो सर्विस पीरियड है पांच साल से कम है, तब दोस्तों यहाँ पर आपको फॉर्म फिफ्टी जी आपको फिलअप करके यहाँ पे अपलोड करना होगा, ठीक है। अब दोस्तों आपके मन में एक और डाउट होगा, जैसे कि आपका सर्विस पीरियड पांच साल से ज्यादा है, जो आपका अमाउंट है पचास से ज्यादा हो या कम हो, तो क्या आपको फिलअप करने की जरूरत होगा या नहीं? नहीं दोस्तों, यहाँ पर आपको कोई भी किसी भी प्रकार से फॉर्म फिफ्टी जी अपलोड करने की जरूरत नहीं है। फॉर्म फिफ्टी जी उन्हीं लोगों को अपलोड करने की जरूरत है जिनका सर्विस पीरियड पांच साल से कम है और जिनका अमाउंट जो है वो पचास हजार से ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ से आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए मुझे जरूरत नहीं है। उसके बाद तो नीचे देखिए यहाँ पे एड्रेस आपको फिलअप करना होता है, जैसे कि यहाँ पे देखिए एम्प्लॉय एड्रेस नजर आता होगा। तो जो भी दोस्तों आपके आधार कार्ड पे एड्रेस है या तो फिर अगर आप कहीं जाकर कर रह रहे हैं तो वहां का भी दोस्तों एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। समझ गए होंगे। एड्रेस में जनरली आप यहाँ पे विलेज का नाम दे सकते हैं, पोस्ट ऑफिस का नाम यहाँ पे दे देना है। उसके बाद यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना शहर का नाम दे दीजिए, उसके बाद एरिया पिन कोड यहाँ पे दे देना है, ठीक है, समझ गए होंगे। उसके बाद नीचे आ जाइए, जब नीचे आएगा तो यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट में दोस्तों यहाँ पे देखिए नजर आता होगा upload scan copy of cheque या तो फिर पासबुक। तो जो भी आपके पीएफ अकाउंट में बैंक केवाईसी है उसका दोस्तों अगर आपके पास पासबुक है तो पासबुक भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास कैंसिल चेक है तो कैंसिल चेक भी अपलोड कर सकते हैं। कैंसिल चेक में दोस्तों आपको एक चेक लेना है, उसके ऊपर आपको सिग्नेचर कर देना है और उसके ऊपर आपको कैंसिल लिख देना है, ठीक है। समझ गए कैंसिल चेक किस प्रकार से रहता है, ठीक है। तो कैंसिल चेक यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं या तो फिर पासबुक भी आप अपना मोबाइल फोन से आप फोटोज ले सकते हैं या तो फिर स्कैन करके यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। साइज और फॉर्मेट की मैं बात करता हूँ तो इसका साइज जो है देख सकते हैं यहाँ पे हंड्रेड के से लेकर के पाँच सौ के के बीच में। फॉर्मेट दोस्तों जनरली ये जेपीजी पीएनजी मतलब सिंपल से एक इमेज मिलेगा, पीडीएफ में यहाँ पे अपलोड नहीं लेगा, ठीक है। तो चूज फाइल पर जाकर के यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर लीजिए। डॉक्यूमेंट जब अपलोड हो जाएगा तो एक बार यहाँ पे व्यू पर क्लिक करके आप फाइनली आप उसे देख भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद तो नीचे आ जाइए, नीचे आ जाने के बाद यहाँ पे कंसेंट दे देना है। कंसेंट दे देने के बाद तो नीचे देखिए यहाँ पर नजर आता है गेट आधार ओटीपी। तो दोस्तों आपको गेट आधार ओटीपी क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों गेट ओटीपी क्लिक करते हैं उसके बाद जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होता है उस पर एक ओटीपी भेज दिया जाता है, जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ नजर आता है OTP has been send on mobile number के यहाँ पे देख सकते हैं कुछ डिजिट यहाँ पर नजर आता होगा, ठीक है। तो जो भी दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया है यहाँ पे ओटीपी आपको फिलअप कर देना है। ओटीपी फिलअप कर देने के बाद तो नीचे देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता है validate OTP and submit claim form. तो दोस्तों आपको validate OTP and submit claim form पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे क्लेम फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं लिखा नजर आता होगा सबमिट सक्सेसफुली, ठीक है। तो जो भी दोस्तों आपका पीएफ और जो भी आपका इंटरेस्ट था उसे फुल एंड फाइनल सेटलमेंट करने के लिए दोस्तों यहाँ पे फॉर्म 19 सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो चुका है ऑन यूनिफाइड पोर्टल पे, ठीक है। दोस्तों जो भी आप भी आपने फॉर्म सबमिट किया उसे अगर आप देखना चाहते हैं या तो फिर डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे क्लिक here पर क्लिक करके उसे देख सकते हैं या तो फिर डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने आपको अभी तक बताया है किस प्रकार से आप अपना पीएफ और जो भी आपका इंटरेस्ट है उसे फुल एंड फाइनल सेटलमेंट करने के लिए फॉर्म 19 किस प्रकार से अप्लाई करेंगे, ठीक है। जब दोस्तों आपका फॉर्म 19 अप्लाई हो जाता है उसके बाद दोस्तों तुरंत या तो फिर नेक्स्ट डे भी आप यहाँ पे फॉर्म टेन से आपको अप्लाई करना है। दोनों का सेम प्रोसेस होता है। तो चलिए मैं आपको दोबारा से मैं आपको फॉर्म टेन से किस प्रकार से अप्लाई करना है वो मैं आपको प्रोसेस समझा देता हूँ। फॉर्म टेन से अप्लाई करने के लिए दोस्तों फिर से आपको ऑनलाइन क्लेम वाला सेक्शन पर आ जाना है, जैसे कि आपने पहले आपको मैंने बता चुका पूरा प्रोसेस, ठीक है। तो सेम इसी पेज पे आपको आ जाना है, उसके बाद अकाउंट नंबर फिलअप कर देना है, उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई पर क्लिक कर देने के बाद फाइनली यहाँ पे अकाउंट नंबर आपका वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद नीचे आ जाइए, जब नीचे आएगा तो यहाँ पर आपको प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका क्लेम फॉर्म यहाँ पे खुलकर आ जाता है, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता होगा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नजर आ जाता है। उसके बाद दोबारा से यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको पहला ही प्रोसेस बताया था, सेम प्रोसेस यहाँ भी है। यहाँ पर नजर आता है I want to apply for, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद पहले आप कहाँ गए थे, यहाँ पे only PF withdrawal form 19 आपने फिलअप किया, ठीक है। उसके बाद जब फॉर्म 19 आप अप्लाई किया तब दोस्तों आपका जो भी पीएफ होता है, इंटरेस्ट होता है, वो आपका फुल एंड फाइनल सेटलमेंट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो भी आपका पीएफ अकाउंट में पेंशन का पैसा है उसे फुल एंड फाइनल सेटलमेंट करने के लिए यहाँ पे only pension withdrawal form ten C आपको सेलेक्ट करना होता है। बाकी सो जो भी प्रोसेस मैंने आपको बताया, जैसे कि जो भी आपने पासबुक या तो फिर कैंसिल चेक अपलोड किया होगा, सेम एज आपको अपलोड करने दोबारा से जो भी एड्रेस आपने फिलअप किया सेम एज आपको वहाँ पे एड्रेस फिलअप करना है। जो भी आपको ओटीपी आता है आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, दोबारा से आपको ओटीपी वगैरह डाल करके यहाँ पे only pension withdrawal form ten C आप अप्लाई कर सकते हैं। दोनों का प्रोसेस मैंने आपको बता दिया हूँ, लाइव प्रूफ के साथ मैंने आपको दिखाया हूँ, ठीक है। तो आशा करता हूँ जो भी मैं आपको जानकारी दूँ सब कुछ आपको समझ आ गया होगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैं टाइम की बात कर लेता हूँ, कितना दिन के बाद आपके बैंक अकाउंट में सेटलमेंट कर दिया जाता है। तो यहाँ दोस्तों जनरली 10 से 15 दिन टाइम लग जाता है, क्योंकि दोस्तों जो भी आपने अमाउंट विड्रॉ कर रहे हैं वो फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए कर रहे हैं। तो फुल एंड फाइनल सेटलमेंट दोस्तों यहाँ पे कम से कम 15 दिन लग ही जाता है। तो 15 दिन तक कम से कम वेट कीजिए, उसके बाद जो भी आपका अमाउंट होता है वो डायरेक्ट ही आपके बैंक अकाउंट में चला जाएगा। तो आशा करता हूँ जो भी मैं आपको जानकारी दी हूँ सब कुछ आपको समझ आ गया होगा। वीडियो भी आपको अच्छा लगा और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना है। चैनल पर नए हैं इसी प्रकार वीडियो पाना चाहते हैं वीडियो के नीचे देखिए सब्सक्राइब का बटन मिलता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। बेल घंटी भी दोस्तों आप लोगों को प्रेस कर देना है ताकि आने वाला हर नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो फिर से मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।